हेलो स्टूडेंट्स, मैं आपके साथ हूँ स्टैंडर्ड सेवन का practice set thirty one को लेकर। ये हमारा पार्ट सेकंड है। पार्ट फर्स्ट में हमने वन से लेकर थ्री नंबर तक क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं। ये हमारा फोर नंबर एग्जाम्पल है, इसमें भी हमें Joint Bar Graph ही ड्रॉ करना है। सो देख लेते हैं क्वेश्चन क्या है। The maximum and minimum temperature for five Indian cities are given in degree Celsius. Draw a joint bar graph for this data. ये जो डाटा दिया है इसके लिए हमें Joint Bar Graph ड्रॉ करना है। क्या डाटा है? कुछ सिटीज़ के नेम दिए हुए हैं, उनके maximum temperature and minimum temperature यहाँ पे शो किए गए हैं। इसका हमें बार ग्राफ ड्रॉ करना है। देखो हमारा जो ग्राफ पेपर जो है जिस पे हमें Joint Bar Graph ड्रॉ करना है, उस पेज के राइट कॉर्नर में हम स्केल राइट करेंगे। Scale one centimetre is equal to five degree Celsius. क्योंकि क्यों यहाँ पे हमने फाइव डिग्री सेल्सियस लिया है? क्योंकि हमें जो टेम्परेचर दिया है ना बिलो फिफ्टी डिग्री सेल्सियस में दिए, सेल्सियस में ही दिया है। तो अगर हम five, ten, fifteen, twenty, twenty five, thirty, thirty five, forty and forty five यहाँ तक अगर टेम्परेचर राइट डाउन करते हैं तो हम मैक्सिमम एंड मिनिमम दोनों टाइप के टेम्परेचर शो कर सकते हैं। इसलिए हमने फाइव डिग्री सेल्सियस लिया। अगर हमने ten degree one centimetre is equal to ten degree Celsius लिया होता तो यहाँ पे टेन ट्वेंटी है तो बहुत छोटे छोटे ग्राफ्स आ जाते। One centimetre is equal to five degree Celsius दिखाया है तो हमें ये ग्राफ शो करना इजी जाएगा, हम इजीली शो कर सकते हैं, इसलिए हमने फाइव डिग्री सेल्सियस ले लिया है। और हमें मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर शो करना है तो हम स्केल के नीचे maximum temperature and minimum temperature, maximum temperature जो है हम इस डिज़ाइन से शो करेंगे और मिनिमम टेम्परेचर जो है हम इस यानी कि कलर फिल करके वो बार शो कर लेंगे। ओके, नंबर टाइप का जो डाटा दिया रहता है वो आपको ऑलवेज वाई एक्सिस में लेना होता है। सो ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है। एक्सिस कैसे ड्रॉ करना है ये पहले मैंने आपको बता दिया है। आपको अगर कुछ डिफिकल्टी है तो आप इसके पहले एग्जाम्पल देख सकते हो। तो यहाँ पे हमने one centimetre is equal to five degree Celsius लिया है, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा वन सेंटीमीटर रहता है। One centimetre is equal to five Celsius लिया, two centimetre is equal to ten आ जाएगा। तो ten, fifteen, twenty, twenty five, thirty, thirty five, forty and forty five तक हमने ले लिया है, क्योंकि दिया गया टेम्परेचर फोर्टी फाइव के बिलो ही है। फोर्टी फाइव तक अगर हमने राइट कर लिया उसमें हम सभी graphs maximum and minimum temperature show कर सकते हैं, इसलिए फोर्टी फाइव तक ले लिया है। ओके, और ये टेम्परेचर है इसलिए यहाँ पे हम टेम्परेचर मेंशन करेंगे। ये क्या है, सिटीज़ के नेम है, यहाँ पे हम सिटी लिखेंगे और यहाँ पे एरो दिखाएँगे, क्योंकि इस एक्सिस पे क्या दिखाया है हमने, सिटी दिखाए हैं। और देखो एक यूनिट छोड़कर हम फ़र्स्ट सिटी का डाटा शो करेंगे, वो मैक्सिमम एंड मिनिमम टेम्परेचर। उसके बाद एक यूनिट छोड़कर सेकंड सिटी, एक यूनिट छोड़कर थर्ड सिटी, एक यूनिट छोड़कर फोर्थ वन सिटी, एक यूनिट छोड़कर फिफ्थ वन सिटी। और जिस दो यूनिट में हमने एक सिटी का नाम लिखा है, वहाँ पे एक यूनिट में हम मैक्सिमम टेम्परेचर और दूसरे यूनिट में मिनिमम टेम्परेचर, ऐसे हर एक सिटी का शो करेंगे। ओके, बुक में क्वेश्चन देखो, वहाँ पे क्या बोला है, मैक्सिमम टेम्परेचर जो है दिल्ली का वो कितना दिया है, थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस दिया है। तो यहाँ पे फाइव, यहाँ पे ten, thirty five, okay, thirty five यहाँ पे है। तो आप पहले हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लो, बाद में वो जो यूनिट है उसकी अदर टू साइड की जो वर्टिकल लाइन है वो ड्रॉ कर लो। और ये मैक्सिमम टेम्परेचर हमने इस डिजाइन से शो किया है, तो वो बार जो है थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस का मैक्सिमम टेम्परेचर का वहाँ पे आपको लाइनें फिल कर देनी वो बार में। उसके बाद में दिल्ली का ही पर मिनिमम टेम्परेचर कितना बताया है, ट्वेंटी सिक्स डिग्री सेल्सियस। यहाँ पे ट्वेंटी फाइव है, ट्वेंटी फाइव के ऊपर दो नंबर की जो लाइन है वहाँ तक हमारा ट्वेंटी सिक्स डिग्री आ जाएगा। पहले मार्क कर लेंगे ट्वेंटी सिक्स की, उसके बाद में जो साइड की जो वर्टिकल लाइन है वो ड्रॉ करेंगे। यहाँ पे एक मिनिमम टेम्परेचर हमने कलर फिल करके शो किया है, तो यहाँ पे भी हम कलर फिल करके शो करेंगे। ओके, उसके बाद मुंबई जो सिटी है उसका मैक्सिमम टेम्परेचर हमें क्वेश्चन में दिया गया है थर्टी टू। आप बुक में देखो थर्टी टू डिग्री सेल्सियस दिया है। तो यहाँ पे थर्टी की लाइन है, थर्टी के ऊपर सेकेंड नंबर की जो लाइन है वहाँ तक थर्टी टू डिग्री सेल्सियस आ जाएगा। पहले वहाँ पे मार्क कर लो हॉरिजॉन्टल लाइन, उसके बाद में साइड की जो वर्टिकल लाइन है उसी बार की वो ड्रॉ कर लो। और ये मैक्सिमम टेम्परेचर है, मैक्सिमम टेम्परेचर हमने लाइन से शो किया है, तो इसमें भी लाइनें फिल कर देनी है। अभी देखो मुंबई का मैक्सिमम टेम्परेचर हो गया, अभी मिनिमम टेम्परेचर कितना दिया है मुंबई का, twenty five degree Celsius. Twenty five कहाँ पे आ रहा है, देखो ये ट्वेंटी फाइव नंबर है, यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लो, उसके बाद में वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लो, इसमें कलर फिल कर लो, क्योंकि मिनिमम टेम्परेचर हमने कलर से शो किया है। ओके, अभी दिल्ली एंड मुंबई सिटी हो गई, अभी कोलकाता सिटी है। कोलकाता सिटी का मैक्सिमम टेम्परेचर हमें पहले शो करना है, तो कोलकाता सिटी का मैक्सिमम टेम्परेचर दिया है हमें थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस। तो देखो यहाँ पे थर्टी फाइव है, थर्टी फाइव के ऊपर फोर लाइनें अगर हम लेते हैं वहाँ पे थर्टी सेवन हो जाएगा, क्योंकि अभी देखो कितने लाइनों का वन डिग्री सेल्सियस होता है, यहाँ अगर हमें निकालना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे थर्टी फाइव और यहाँ पे फोर्टी है, इन दोनों नंबर्स के बीच में यहाँ पे कितने लाइन्स है, टोटल टेन लाइन्स है, तो टेन लिखना है और टेन को हमें फाइव से डिवाइड करना है। क्यों? क्योंकि थर्टी फाइव और फोर्टी में कितना डिफरेंस है, फाइव डिग्री सेल्सियस का ही है, इसलिए हम फाइव से डिवाइड करेंगे। अभी देखो फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, तो टू अपॉन वन ये आंसर आ गया, मीन्स what, to ये आंसर आया। ओके, तो हम क्या करेंगे, टू लाइनों का एक डिग्री सेल्सियस कंसिडर करेंगे। ओके, बार ग्राफ शो करते टाइम। अभी देखो ये कोलकाता का जो टेम्परेचर दिया है मैक्सिमम टेम्परेचर, वो हमें थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस दिया है, तो थर्टी फाइव यहाँ पे आ रहा है, तो थर्टी फाइव के ऊपर दो नंबर से बढ़ाना है तो फोर लाइनें बढ़ानी होगी, क्योंकि हमने यहाँ पे कैलकुलेट कर लिया है।
टू लाइनों का एक डिग्री सेल्सियस होता है। अगर हमें टू डिग्री सेल्सियस बढ़ाना है तो फोर लाइनें आगे बढ़ानी होगी। तो यहाँ पे हमने फोर लाइनें आगे बढ़ा के यहाँ तक हमने ग्राफ ड्रॉ कर लिया है, ओके। पहले इस फोर नंबर की लाइन है वहाँ तक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करो, उसके बाद में वर्टिकल लाइन ड्रॉ करके ग्राफ अच्छे से फील कर लो लाइन की हेल्प से, लाइन से फील कर लो, क्योंकि हमें मैक्सिमम टेम्परेचर लाइन से शो करना है। अभी कोलकाता सिटी का ही मिनिमम टेम्परेचर कितना बताया गया है, 26 डिग्री सेल्सियस। सो यहाँ पे 25 है, 25 के ऊपर एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाना है तो हमें दो लाइनें बढ़ानी होगी, ओके। तो यहाँ पे 25 के ऊपर दो लाइनें बढ़ाकर हम क्या करेंगे, यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करेंगे पहले, उसके बाद में उसी बार की वर्टिकल लाइन ड्रॉ करेंगे। और ये मिनिमम टेम्परेचर है, कलर से फिल करके शो करना है तो यहाँ पे हम कलर फिल करके शो कर लेते हैं, ओके। अभी नागपुर सिटी का दिया है 41 डिग्री सेल्सियस, तो यहाँ तक 40 है, 40 के ऊपर दो लाइन बढ़ाएँगे हम तभी तो एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ेगा। यहाँ पे हम पहले हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करेंगे, बाद में उसकी साइड की जो वर्टिकल लाइन है वो ड्रॉ करेंगे और ये जो बार है उसको लाइन की हेल्प से फिल करेंगे, क्योंकि ये हमारा नागपुर का मैक्सिमम टेम्परेचर है वो हमने लाइन से बार को शो करना है, तो इसमें हम लाइन फिल करेंगे। अभी नागपुर सिटी का ही मिनिमम टेम्परेचर कितना बताया गया है, 29 डिग्री सेल्सियस। अभी देखो यहाँ तक 30 है हमारा, हमें 29 ही शो करना है, मीन्स what 30 से एक डिग्री कम है, एक डिग्री कम दिखाना है तो हम दो लाइनें कम करेंगे, क्योंकि एक डिग्री की दो लाइनें होती है, अगर 30 होती तो यहाँ पे आ जाता, पर हमें 29 ही शो करना है तो हम क्या करेंगे, दो लाइनें बिलो शो करेंगे, ओके। तो यहाँ पे हमारा मिनिमम टेम्परेचर आ जाएगा नागपुर सिटी का। यहाँ पे हम पहले हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करेंगे, उसके बाद में वर्टिकल लाइन ड्रॉ करेंगे इसी बार की, और ये मिनिमम टेम्परेचर है इसलिए हमें कलर से फिल करना है, तो हम यहाँ पे कलर फिल करके बाहर कंप्लीट कर देंगे, ओके। कापूरथला जो सिटी है उस सिटी का मैक्सिमम टेम्परेचर और मिनिमम टेम्परेचर हमें यहाँ पे शो करना है। अभी देखो कापूरथला जो सिटी है उसका मैक्सिमम टेम्परेचर हमें क्वेश्चन में दिया है thirty seven degree Celsius, thirty five आ रहा है, ओके। 35 से कितनी ज़्यादा है, 37, 2 से ज़्यादा है, तो हमें 4 लाइनें बढ़ानी होगी। तो यहाँ पे हम 4 लाइनों तक आगे बढ़ाकर पहले हम पेंसिल से मार्क करेंगे इस हॉरिजॉन्टल लाइन को, उसके बाद में स्केल की हेल्प से अच्छे से ड्रॉ कर लेंगे। ड्रॉ करने के बाद उसकी दोनों साइड की जो लाइनें हैं बाहर की वो भी ड्रॉ करेंगे स्केल की हेल्प से अच्छे से, और ये मैक्सिमम टेम्परेचर है इसलिए हम लाइनों से फिल करके ये बार कंप्लीट कर देंगे, ओके। अभी कापूरथला जो सिटी है उसी सिटी का हमें मिनिमम टेम्परेचर शो करना है, वो हमें क्वेश्चन में 27 डिग्री सेल्सियस दिया है, हमारा यहाँ तक 25 आ रहा है, ओके। और हमें एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ाना है तो दो लाइनें ऊपर बढ़ानी होगी, क्योंकि मैंने बताया है पहले भी आपको दो ही लाइनें क्यों बढ़ाएँगे वो बता दिया है मैंने। तो यहाँ पे हम 26 यानी कि 25 के ऊपर दो नंबर की जो लाइन है वहाँ पे हम पहले मार्क कर लेंगे और स्केल की हेल्प से हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करेंगे। हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करने के बाद दोनों उसी बार की दोनों वर्टिकल जो लाइनें हैं वो ड्रॉ कर लेंगे और ये मिनिमम टेम्परेचर है वो हमें कलर फिल करके शो करना है, तो इसमें हम कलर फिल कर देंगे। ओके, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। अभी हम क्वेश्चन नंबर फाइव देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, the number of children vaccinated in one day at the government hospital in Solapur and Pune are given in the table. Draw a joint bar graph for this data. ये जो डाटा दिया गया है इसके लिए हम बार ग्राफ ड्रॉ कर लेते हैं। चलो, तो हमें ये चिल्ड्रंस का जो डाटा दिया है सोलापुर और पुणे सिटी में कितने चिल्ड्रंस वैक्सीनेट हो गए हैं वो हमें वाई एक्सिस पे शो करने हैं। DTP, polio, measles and hepatitis ये वैक्सीन के जो नेम है वो हमें एक्स एक्सिस पे शो करने हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर है, तो हम पेज के ग्राफ पेपर के हम लेफ्ट कॉर्नर में शो करेंगे। उसके बाद में हमें स्केल जो दी है वो हमें ग्राफ पेपर के राइट कॉर्नर में शो करनी है। Scale one centimetre is equal to ten children. Okay, one centimetre is equal to हमने टेन चिल्ड्रन ले लिया है। तो यहाँ पे देखो ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety and hundred. One centimetre is equal to ten, तो two centimetre is equal to twenty आ जाएगा। जैसे जैसे हम सेंटीमीटर बढ़ाएंगे वैसे वैसे टेन उसमें ऐड हो जाएगा और वहाँ पे हम नंबर राइट करने हैं वो आ जाएगा वाई एक्सिस हमारा। और एक्स एक्सिस पे हमें वैक्सीन्स के नेम राइट करने हैं और एक्स एक्सिस वाई एक्सिस कैसे ड्रॉ करना है आपको तो पता ही होगा। इसके पहले एग्जाम्पल्स आपने अगर देखे हैं तो वहाँ पे मैंने बताया है एक्स एक्सिस कहाँ पे ड्रॉ करना होता है, वाई एक्सिस कहाँ पे ड्रॉ करना होता है। ओके, अभी देखो नंबर ऑफ चिल्ड्रंस यहाँ पे हमें मेंशन करना है क्योंकि कितने नंबर ऑफ चिल्ड्रन से वैक्सीन ले लिया है ये नंबर्स हमें यहाँ पे वाई एक्सिस पे। ओके, अभी देखो दोनों एक्सिस जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट रहता है उसको हमें जीरो लेबल करना है, जीरो लेबल कर लिया। एक यूनिट छोड़कर दो यूनिट के बीच में यहाँ पे फर्स्ट वैक्सीन का नेम लिखना है क्योंकि इसी वैक्सीन के लिए दो सिटी में, यहाँ पे सोलापुर सिटी में एंड पुणे सिटी में कितने चिल्ड्रंस ने वैक्सीन ले लिया है वो नंबर हमें यहाँ पे ग्राफ पे शो करने हैं इसीलिए। उसके बाद पोलियो वैक्सीन के लिए Solapur city and Pune city, measles vaccine के लिए Solapur city Pune city, hepatitis vaccine के लिए Solapur city and Pune city. Okay, इसीलिए हमने दो दो यूनिट में बीच में यहाँ पे एक एक वैक्सीन का नेम राइट कर लिया है क्योंकि वहाँ पे हमें Joint Bar Graph दो सिटी के लिए पर एक ही वैक्सीन के लिए यहाँ पे Joint Bar Graph शो करना है। ओके, पहले हम लेंगे डीपीटी वैक्सीन सोलापुर सिटी में। पहले हम सोलापुर, यहाँ पे सोलापुर पुणे, सोलापुर सिटी में कितने चिल्ड्रंस को डीपीटी वैक्सीन दिया गया है क्वेश्चन में देखो उसका नंबर हमें 65 दिया है। तो 60 के ऊपर कितने लाइन लेनी होगी, 5 लाइनें लेनी होगी क्योंकि 60 और 70 के बीच में 10 चिल्ड्रंस का गैप है तो एक लाइन एक चिल्ड्रंस की हो गई, 65 लेनी है तो 60 के अबव हमें 5 लाइन्स लेनी होगी। ओके, तो यहाँ पे 65 आ जाएगा क्योंकि ये क्या है 60 के बाद 5 नंबर की लाइन है। पर यहाँ पे मार्क कर लो, स्केल की हेल्प से यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लो, उसके बाद में वर्टिकल लाइन ड्रॉ करके ये बार जो है लाइन से फिल कर लो क्योंकि हमने सोलापुर जो ग्राफ है वो लाइन से फिल करके शो करना है। उसके बाद में पुणे सिटी के कितने चिल्ड्रंस को वैक्सीन दिया गया है? 89। तो हमें 89 कहाँ पे शो करना है? 80 यहाँ पे है, 80 के ऊपर 9 नंबर की जो लाइन है वहाँ पे 89 आ जाएगा। मार्क कर लो, दोनों साइड की वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लो, वो कलर से फिल कर लो, क्योंकि ये पुणे सिटी का है इसलिए हमें पुणे सिटी इस कलर फिल करके बाहर शो करना है, इसीलिए यहाँ पे आपको कलर फिल करना है। पोलियो वैक्सीन सोलापुर सिटी में से कितने चिल्ड्रंस को दिया गया है, उसका नंबर दिया गया है हमें 60। तो 60 कहाँ पे आ रहा है? देखो यहाँ पे ये 60 की लाइन है, पहले हॉरिजॉन्टल लाइन मार्क कर लो, स्केल की हेल्प से हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लो, उसके बाद में वर्टिकल लाइन उसी बार ग्राफ की दो साइड की वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लो और यहाँ पे लाइन से ये बार जो है फिल कर लो। तो ये हो गया हमारा सोलापुर सिटी पोलियो वैक्सीन। अभी polio vaccine Pune city show करना है हमें, तो इसके ज्वाइंट ही शो करेंगे, पर कहाँ पे शो करना है? देखो इसका नंबर हमें जो दिया है 87 दिया गया है, सो यहाँ पे 80 है, 80 के ऊपर 7 नंबर की जो लाइन है वहाँ तक 87 आ जाएगा। वहाँ पे पहले मार्क कर लो, स्केल की हेल्प से हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लो, उसके बाद में दोनों बार की वर्टिकल जो लाइन है वो ड्रॉ कर लो। और ये पुणे सिटी का है इसलिए हमें कलर फिल करके शो करना है, कलर फिल कर लिया। Okay, same for measles and hepatitis vaccine. Okay, अभी देखो मीसलेस वैक्सीन सोलापुर सिटी के कितने बच्चों को दिया गया है? 65। तो यहाँ पे 60 है, 60 के ऊपर 5 नंबर की जो लाइन है वहाँ पे 65। पहले मार्क कर लो, हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लो, उसके बाद में वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लो, और ये सोलापुर सिटी का है इसलिए लाइन से फिल कर लो। उसके बाद में मेसलेस वैक्सीन पुणे सिटी के कितने चिल्ड्रंस को दिया गया है? 88 नंबर है। तो यहाँ पे 80 आ रहा है, 80 के ऊपर जो 8 नंबर की जो लाइन है वहाँ पे पहले मार्क कर लो, 88 वहाँ पे आ जाएगा। मार्क करने के बाद स्केल की हेल्प से हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लो, उसी बार की वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लो, और वो पुणे सिटी का है इसीलिए कलर से फिल कर लो। उसके बाद हेपेटाइटिस सी वैक्सीन सोलापुर सिटी के कितने चिल्ड्रंस को दिया गया है? 63। तो यहाँ पे 60 है, 60 के ऊपर थर्ड नंबर की जो लाइन है वहाँ पे 63 आ जाएगा। वहाँ पे पहले हॉरिजॉन्टल लाइन मार्क कर लो, उसके बाद में उसी बार की वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लो, ये लाइन लाइन से ये बार फिल कर लो, क्योंकि ये सोलापुर सिटी का है वो हमने बाहर से शो किया है। आफ्टर that hepatitis यही वैक्सीन पुणे सिटी के कितने चिल्ड्रंस को दिया गया है, उसका नंबर है 86। तो यहाँ पे 80 आ रहा है, 80 के ऊपर जो 6 नंबर की लाइन है वहाँ तक 86 आ जाएगा। वो वहाँ पे, वहाँ पे पहले मार्क कर लो, हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लो, उसके बाद में उसी बार की वर्टिकल लाइन ड्रॉ करके उसमें कलर फिल कर लो, क्योंकि ये पुणे सिटी का है उसको हमें कलर से शो करना है। तो अंडरस्टैंड स्टूडेंट्स, आ गया समझ में? ओके। क्वेश्चन नंबर 6 है, the percentage of literate people in the state of Maharashtra and Gujarat are given below, draw a joint bar graph for this data. ये महाराष्ट्र एंड गुजरात सिटी में जो लिटरेट पीपल है उनके नंबर्स दिए हुए हैं कुछ ईयर्स में, उनका हमें Joint Bar Graph शो करना है। क्वेश्चन नंबर 6 का आंसर देखो।
क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर है वो मेंशन करना है लेफ्ट कॉर्नर में। पेज का राइट कॉर्नर में आपको स्केल मेंशन करनी है। One centimetre is equal to ten percent literate people. Okay, so ये परसेंटेज ऑफ लिटरेट पीपल है। ये वन सेंटीमीटर जीरो से लेकर यहाँ तक वन सेंटीमीटर है, वो हमें टेन परसेंट लेना है। वाई एक्सिस पे परसेंटेज ऑफ पीपल जो है वो हम राइट कर लेंगे। और एक्स एक्सिस पे आपको क्या लिखना है, ईयर लिखना है। 1971, 1981, 1991, 2001, 2011, 10 10 ईयर के गैप में जो दिया है परसेंटेज ऑफ लिटरेट पीपल वो हमें राइट करना है। ओके, तो एक यूनिट छोड़कर फर्स्ट ईयर राइट कर लिया दो यूनिट के बीच में, उसके बाद एक यूनिट छोड़कर दो यूनिट के बीच में सेकेंड ईयर राइट कर लिया, उसके बाद एक यूनिट छोड़कर दो यूनिट के बीच में थर्ड ईयर दिया है वो राइट कर लिया, उसके बाद एक यूनिट छोड़कर फोर्थ दो यूनिट के बीच में आपको दिया हुआ फोर्थ नंबर का जो ईयर है वो राइट करना है, एक यूनिट छोड़कर उसके बाद दो यूनिट के बीच में आपको दिया गया लास्ट ईयर जो है वो राइट करना है। ओके, राइट कर लिया। अभी 1971 इस ईयर में Maharashtra state and Gujarat state में कितने लिटरेट पीपल है वो राइट करने हैं। तो 1971 में महाराष्ट्र स्टेट में पहले हम महाराष्ट्र लेंगे, गुजरात लेंगे, और महाराष्ट्र हमने कलर से फिल करके शो किया है, गुजरात लाइन से फिल करके शो किया है। ओके, अभी गुज-, महाराष्ट्र स्टेट में 1971 में कितने लिटरेट पीपल है उसका नंबर हमें क्वेश्चन में दिया गया है। क्या नंबर दिया गया है, 46। तो 40 यहाँ पे है, 40 के ऊपर 6 नंबर की जो लाइन है वहाँ पे 46 आपको पहले मार्क कर लेनी है, पेंसिल से छोटी सी मार्क कर लो, हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लो। उसके बाद में उसी यूनिट की वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लो वहाँ से लेकर नीचे तक, और उसको कलर से फिल करो, क्योंकि हमें महाराष्ट्र स्टेट के जो लिटरेट पीपल है उनका परसेंटेज हमें कलर फिल करके शो करना है, इसलिए हम पहले यूनिट में कलर फिल कर लेंगे। उसके बाद में 1971 के ही पर गुजरात स्टेट में कितने पीपल लिटरेट है उनके नंबर्स दिए गए हैं परसेंटेज में, वो है 40। तो 40 यहाँ पे है देखो। ओके, महाराष्ट्र स्टेट को ज्वाइंट ही हमें गुजरात स्टेट का भी दिखाना है, तो यहाँ पे गुजरात स्टेट आएगा, 40 नंबर मार्क कर लो। उसके बाद में हॉरिजॉन्टल लाइन वर्टिकल लाइन उसी यूनिट के ड्रॉ कर लो। उसके बाद में गुजरात स्टेट हमें लाइन से फिल करके शो करना है, इसलिए हम लाइन से फिल कर देंगे। 1981, 1981 में महाराष्ट्र स्टेट में कितने पीपल्स लिटरेट है, 57। तो 50 यहाँ पे है, 50 के ऊपर 7 नंबर की जो लाइन है वहाँ तक हमारा 57 आ जाएगा। हॉरिजॉन्टल लाइन मार्क कर लो, हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लो स्केल की हेल्प से। उसके बाद में उसी यूनिट की साइड की जो लाइनें हैं वो ड्रॉ कर लो, वर्टिकल लाइन। उसके बाद में महाराष्ट्र स्टेट हमने कलर से फिल करके शो किया है, तो यहाँ पे हम कलर फिल कर लेंगे। ओके, अभी 1981 का ही पर गुजरात स्टेट के कितने पीपल लिटरेट है वो नंबर हमें दिया है 45। यहाँ पे 40 है, 40 के ऊपर 5 नंबर की जो लाइन है वहाँ पे 45 आ जाएगा। पहले मार्क कर लो, उसके बाद में स्केल की हेल्प से लाइन ड्रॉ कर लो, उसी यूनिट की वर्टिकल लाइन भी स्केल की हेल्प से ड्रॉ कर लो। और ये गुजरात स्टेट का है वो हमें लाइन से शो किया है।
यहाँ पे हम लाइनें फिल करके ग्राफ कंप्लीट कर लेंगे, ओके। 1991 का सेम करेंगे हम। 1991 का महाराष्ट्र स्टेट के कितने लिटरेट पीपल है, वो नंबर 65 दिया गया है। तो 60 के ऊपर फाइव नंबर की जो लाइन है वहाँ पे 65 आ जाएगा। पहले मार्क कर लो लाइन, उसके बाद में स्केल के हेल्प से ड्रॉ कर लो और वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लो, ओके। और ये महाराष्ट्र स्टेट का है, हमें कलर से फिल करके शो करना है, इसलिए हम इसमें कलर फिल कर लेंगे। उसके बाद में 1991 का ही पर गुजरात स्टेट के कितने पीपल लिटरेट है, वो नंबर हमें 61 दिया गया है। तो 60 के ऊपर जो फ़र्स्ट नंबर की जो लाइन है वहाँ तक 61 आ जाएगा। वहाँ पे मार्क हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लो, वो बाद में उसी यूनिट की वर्टिकल जो लाइन है वो ड्रॉ कर लो। गुजरात स्टेट का है, इसी लाइन से इसको फिल कर लो, क्योंकि हमें गुजरात स्टेट लाइन से फिल करके शो करना है, ओके। उसके बाद में 2001 जो ईयर है, उस ईयर में महाराष्ट्र स्टेट के इतने पीपल लिटरेट है 77। तो 70 के बाद सेवन नंबर की जो लाइन है वहाँ तक हमारा 77 आ जाएगा। पहले वहाँ पे मार्क कर लो, हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लो, उसी नोट की वर्टिकल लाइन से ड्रॉ कर लो। ये महाराष्ट्र स्टेट का है, वो हमने कलर से फिल करके शो किया है, तो यहाँ पे भी हम कलर फिल ही कर लेंगे, ओके। तो हो गया 2001 का महाराष्ट्र स्टेट का। और 2001 गुजरात स्टेट में कितने पीपल लिटरेट है, कितने परसेंट में कितने पीपल दिए गए हैं, 69। तो 60 के ऊपर जो नाइन नंबर की लाइन है वहाँ तक हमारा 69 आ जाएगा। वहाँ पे पहले मार्क कर लो, हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लो, बाद में वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लो और उसमें लाइनें फिल कर लो, क्योंकि गुजरात स्टेट हमने लाइन से फिल करके शो किया है, ओके। 83, तो 80 के ऊपर थर्ड नंबर की जो लाइन है वहाँ तक मार्क कर लो, हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लो, वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लो। वो महाराष्ट्र स्टेट का है इसलिए कलर से फिल कर लो, क्योंकि हमने महाराष्ट्र स्टेट का जो है कलर से फिल किया है। गुजरात का जो परसेंटेज लिटरेट पीपल जो दिए हैं वो हमें 79 दिया है। 79 सेवन के ऊपर नाइन नंबर की जो लाइन है वहाँ पे आ जाएगा। वहाँ पे मार्क कर लो, हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लो, उसी नोट की वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लो, लाइन से फिल कर लो। हो गया हमारा बार ग्राफ ड्रॉ। तो है ना इजी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करो, हमारे चैनल सब्सक्राइब जरूर करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।